नमस्कार, N Bharat के साथ मैं हूँ टीएन मनीष। क्या उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी की सरकार के बावजूद azamgarh अभी भी आतंकगढ़ बना हुआ है? क्या अपराधियों के बुलंद हौसले, बुलडोजर और तमाम एनकाउंटर के बीच भी बदस्तूर जारी है, बढ़ रहे हैं? दरअसल ये जो बात है, ये बात हम ऐसे ही नहीं कर रहे। बुधवार को azamgarh के महाराजगंज के सरदाहा बाजार में कपड़े की दुकान करने वाले पिता पुत्र को तीन लोगों ने अचानक फिल्मी स्टाइल में पहुंचकर दुकान के भीतर ताबड़तोड़ गोलीबारी शुरू कर दी और जब बचने के लिए पिता पुत्र दोनों घर के भीतर जाने लगे तो इन अपराधियों ने उनको बाहर निकालकर दौड़ाया और बहुत ही बेदर्दी से सीने पर सीधे गोलियाँ दाग दी। इस हत्याकांड से, दोहरे हत्याकांड से हड़कंप मच गया, सनसनी फैल गई और यह पूरी घटना है तो बुधवार की, लेकिन इसका CCTV फुटेज सामने आया है। तीन मिनट कुछ सेकंड के इस वीडियो में, इस CCTV वीडियो में पता चलता है कि उत्तर प्रदेश में अमन चैन के बीच किस तरह से अपराधी दोबारा से सर उठा रहे हैं। पड़ताल के बाद यह पता चला कि दोनों ही दुकानदार हैं, कपड़े की दुकान करते हैं, दोनों की दुकानें आमने सामने हैं। ग्राहकों को खींचने को लेकर चार साल पहले दोनों पक्षों में विवाद हुआ। आए दिन थाने में यह मामला थाना अध्यक्ष संतोष कुमार के मुताबिक पहुँचता रहता था। दोनों की तहरीर मिलती थी, शिकायतों का आदान प्रदान चलता था, पुलिस की समझाइश भी चलती थी, लेकिन किसी को भी नहीं पता था कि दिनेश, जो कि आरोपियों के पिता हैं, वो अपनी पत्नी के साथ तीन बेटों को लेकर पहुँचेंगे और उन्हें उकसाएँगे कि दोनों ही पिता पुत्रों पर गोलीबारी कर दें और उन्हें मौत के घाट उतार दें। तो इस घटना से यह प्रश्न बिल्कुल उठ रहा है कि क्या उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी का जो खौफ है, उसके प्रतिशत में कुछ गिरावट आई है, कमी आ रही है। अपराधियों के हौसले आखिर इस कदर कैसे बुलंद हो सकते हैं कि दिन दहाड़े सरदाहा बाजार की कपड़ा दुकान करने वाले चौवन वर्षीय पिता और 22 वर्षीय पुत्र, जिसका नाम शोएब बताया जा रहा है, उनको इस बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया जाता है। हालांकि इस घटना से जुड़ा एक पहलू यह भी है कि आरोपियों के घरों में बुलडोजर चल गए हैं और पति पत्नी दोनों को गिरफ्तार करके तीनों ही पुत्रों की सरगर्मी से तलाश है, जो किसी भी वक्त पुलिस की गिरफ्त में आ सकते हैं, यानी पुलिस इन तीनों ही आरोपियों की गर्दन दबोच सकती है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।